नमस्कार पाकिस्तान को लगे दो बड़े जटके एक जटका पाकिस्तान कुछ परमानू एक्टमेंट तसक्री कर रहा था कराची से एक शिप जा रहा था चाइना के शैंग है और उसमें उसने समान को कई कंटीनर्स लोड कराए थे जिसमें कागजों में कहीं यह नहीं लिख लिखा हुआ था इसका मतलव उसके अंदर न्यू क्लियर कुछ था मींज़ जो हैजाड क्लास सेवन रैंकिंग दी उसके न्यू क्लियर मेटीर रेडियो एक्टियम उसमफ कंटीनर पर लिखा हुआ था था तो यह पूरी कहानी इंडियन इंडियन के कि वह पहले से पता लाया गया जो के गुझुरात में है और यह अडानी इस पॉर्ट को चलाते हैं ला करके उन कुटीनर्स को अफलोड करा लिया गया है अब इसकी जार्च जारी है डिरेक्टेट उफ एवड़ी इंटेलियंज और कस्टम्स दोनों इसकी जार्च करें और इसी टीम की एक काबि लेकिन इस वाले को तो ट्रैक करके पकड़ लिया गया है और ऐसे दोनों कंट्रीज के बीच में नूक्लियर मैटीरिल की शिप्मेंट होती रहती होगी इससे इसका अंदेशा है इंडियन इंटेलियंस की बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि उन्होंने पकड़ लिया है सामान मुंडरा पोर्ट पे अभी खड़ा है यह 18 नुवंबर आज से दो दिन पहले की कहानी है जब हमने पकड़ा था और आज अभी वहां रखा है हम इसको पूरा ठीक से देख करके बताएंगे हमारी गौर्मेंट इसको पूरा ठीक से जाच करेगी किया है और इसमें क्या था इससे पहली बार नहीं है इससे पहले भी हो है इसमें कुछ सवाल सामने उठते हैं दो दिन हो चुके उनका कंसाइनमेंट एक शिप से इंटरसेप्ट हुआ और उसको पोर्ट पर उतार लिया गया यह खबर पाकिस्तान को भी पता है पाकिस्तान से कोई कंसाइनमेंट जा वो भी इतना important consignment nuclear material जिसको सरकार ही खरीदती है और कोई नहीं खरीदता न nuclear material प्राइवेट वाले कोई power plant खरीदेगा और कौन खरीदेगा जब प्रावा पांट्स एंडिया पाकिस्तान चाइना में तीनों में कोई private nuclear power plant नहीं है तो उसको सरकार ही खरीदती है और सरकार की नि रहा था तो पाकिस्तान की भी नजर होगी और पाकिस्तान की नजर थी तो पाकिस्तान को ये पता लगा होगा कि ये ship move कर गया इंडिया की और तो उनके उनको कहीं न कहीं खत्रा महसूस हुआ होगा ship move बहुत पहले हुआ 18 तरीक को ये offload कर लिया गया थे ship पहले move करके आया offload किया फिर उसके बाद ship को free कर दिया गया शिप चला गया कि नहीं मुझे नहीं पता है लेकिन material offload हो गया जब offload हुआ या इसमें कुछ गरबार पकड़ी गई उस समय भी पाकिस्तान को बताया गय होगा अब तक पाकिस्तान के तरफ से कोई reaction नहीं इसका मतलब पाकिस्तान भी इस खबर को दबाना चाहता है पाकिस्तान भी कुछ कहीं चोरी कर रहा था ना चाइना की तरफ से कोई reaction है कि उनका cargo इंडिया ने रोका क्यों उतारा क्यों ना पाकिस्तान ने कुछ बोला कि हम किसी की तरफ से नहीं कैसे घंटे बहुत बड़ा टाइम होता है व्यक्तान तो एक घंटे में रियाइग करता है पाकिस्तान पहले से पता यह कंत्स हों क्योंकि ship ने inform किया होगा अपनी company को और उस company ने inform किया होगा पाकिस्तान को पाकिस्तान की जो भी वो cargo book किया था और जिस ने book किया उसने inform किया होगा तुम्हारा cargo इंडिया में उतार लिया गया है कहीं पे उसमें गड़बर दिखी है पाकिस्तान ये कॉर्मेंट को भी साफ पता है और ऐसा कोई आरोप कहीं से नहीं लगा इसका मतलब मैटल बहुत सीरियस है दोनों कंट्रीज इस बात पर रियाक्ट नहीं करना चाह रहे है इसका मतलब दोनों कुछ गडबल कर रहे थे दोनों को चोरी करते जिसको इंडियन इंटेलियंस काबिल इंटेलियंस महंती इंडियन इंटेलियंस ने डिटेक्ट कर लिया और पाकिस्तान और चाइना की इस तसकरी को एक्सपोज कर दिया ये दुनिया के सामने आएगी कहानी की था क्या साथ में ये भी clear है कि ये secret consignment था क्योंकि इसके कागास बोलते थे ये hazardous नहीं है और इसके उपर hazardous लिखा था तीसरी चीज इस consignment इतना secret था कि इसके उपर कोई भी country react करने के लिए था यार नहीं है दोनों countries react करने के लिए चौथी चीज ये सारे के सारे ये कोई छोटा मोटा कंसाइनमेंट नहीं था कई containers में था अगर private company करती भी है तो वो इतने सारे containers में नहीं लाती है कई containers थे जो सारे उतार लिया गए Indian intelligence ने भी बहुत उसको ध्यान से और DRI की भी तारीफ करूँगा मैं customs की भी तारीफ करूँगा उन्होंने भी ध्यान से सारे ship को ठीक से देख करके उस एक एक container उन्होंने उतार लिया कोई container बचने नहीं दिया इसके साथ साथ ये पहली बार नहीं है पिछले साल पिछले साल चाइना से M11 missile के कुछ pieces जा रहे थे M11 missiles जा रहे थे कलाची की और उसको भी रोक लिया गया था वो कांडला पोर्ट में पकड़ा गया था उसको और उससे पहले North Korea से कुछ missiles जा रहे थे पाकिस्तान उसको भी intercept कर लिया गया था तो ये पाकिस्तान की इस इस इन नापाक हरकतों को हमारी intelligence और हमारे jamas officers पकड़ते रहते कोई नई चीज नहीं है बहुत बहुत ही काबल intelligence मैं बोलूँगा कि हमारी intelligence की बहुत बड़ी कामियाभी बट स्टिल एक और एक और कामियाभी अब की बार रशिया की पाकिस्तान ने खरीदे थे रशिया से hand foot contamination indicator यह करते क्या हैं हाथ और पैरों में यह बॉडी में गामा रेस को डिटेक करते हैं कि इसमें गामा रेस जादा तो नहीं आ रही कहीं पे और उसके detection के लिए यह कुछ मशीन सुनों ने मंगवाई थी रशिया ने अपनी नजर रख्य हुई थी कि यह मशीन क्यों मंगवा रहे हैं बाद में पता लगा रशिया को कि यह चश्मा nuclear reactor के लिए मंगवाई जा रहे हैं तो उन्होंने किया क्या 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 हुआ इसके साथ यह हुआ कि एक तो उनका एक confinement पकड़ा गया और एक वो अपने ले जो equipment मंगवा रहे थे वो भी वो भी अब नहीं मिले गा उन्हें तो पाकिस्तान को 12 nuclear जटका लगा है वैसे वो चोरी से ले रहे थे इससे पहले वो जर्मनी से भी चोरी से ले रहे थे कुछ ज यह हमारे country से और दूसरे Europe countries से private companies के नाम पर ऐसा material खरीद ले जो कि nuclear या तो nuclear weapons के लिए होता है या nuclear technology के लिए होता है या किसी और चीज से directly related होता है nuclear उससे और उन लोगों ने तो अपनी दीवारें strong कर दी थी कि वहां से कोई तसकरी हो न पाए Russia उनको दिखा था Russia से उन्होंने ख़िज़ा था अब Russia ने भी उन अपनी दीवारें खड़ी कर दी और उनके इस contract को cancel कर दिया अब जहां तक बात ही है कि क्या situation situation यह कि हमारी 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 जावाज officers लगे हैं इस काम में कि पाकिस्तान और चाइना हेरा फेरी क्या कर रहे है वो ओड़ी और पूरे वर्ल्ड का चक्कर लगाया और वापस चाइना में गिर गई इससे उन्होंने यह demonstrate किया कि वो पूरी वर्ल्ड में कहीं पे भी attack कर सकते हैं सरकम navigate कर किया है पूरी वर्ल्ड का एते टेस्ट कर रहे हैं । तीन वी मिसाइल होती है एक सबसावन की स्पीद से कम चलती है हाब अवाज की pan चलती एक सूपरव शंशाय्ल । जो कि सांट की स्पीद से थेज्ट चलती है और एक हाइपसानिक में सैल जोके sound की speed से पांच गुना तीन होना पांच गुना ज़्यादा speed पे चलती है तो यह hypersonic missile थी in fact यह missile जो थी atmosphere cross करके space में चले गई थी उसने वहाँ पे चक्कर लगाया और वापस वो अंदर चाइना में गिर गई तो इससे यह अंदाजा लगाया जा रहा है कि यह लोग हीरा फेरी कर रहे हैं और nuclear हीरा फेरी कर रहे हैं कोहीं पे खत्रा बन रहे हैं दोनों के दोनों पूरी world के लिए लेकिन सारी किस सारी countries एकठी लामबंद भी हैं इनके खिलाफ और इस पर अभी आगे update मुंदरा पोर्ट हमारी नजर रहेगी कि वहाँ पर क्या है और क्या पकड़ा जा रहा है इस पर हम आपको update देते रहेंगे अभी के लिए नमस्कार चैहे